एक इंग्लिश ओफिजर चो डिस्टिंग जगा पर सवर कर रहा था वहाँ कि लोकल लैंग्वेज सिखने के लिए उसे एक लटकी दी जाती है जो उसके साथ इंटिमेट होगी और उसे लैंग्वेज सिखाएगी प्रॉलम दब आई जब उसे उससे प्यार हो गया हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको The Sleeping Dictionary यह Hollywood romantic movie explain करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो चलागता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है हमारी story स्टार्ट होती है 1936 में उस वक्त इंग्लंड पर बहुत सारे देशों पर राज़ था अगर किसी को भी government job करना था तो उनकी education के लिए उन्हें remote सी country में भेज दिया जाता था यहाँ पर वो सर्व करते थे जब वापस आते तब उन्हें ये job दे दी चाती है ऐसा है हमारा main character जिसकान में जॉन इस सर्व करने के लिए सेवाग नाम की country में आया ये country उतनी develop नहीं थी यहाँ के बहुत सारे लोगों को उसकी language भी नहीं आती है जॉन जब पहुचा तो जिसे उसकी language आती है उसे welcome करने के लिए आया हुआ था जॉन को फिर हो उसके officer के पास लेकर आता है जॉन के officer का नाम है Henry और Henry बहुत सारे सालों से यहां रह रहा है Henry उसे बुच्छता है कि तुमारे पास इतने सारे option थे तुम यही क्यों आये जॉन ने कहा कि मेरे फादर ने यही सर्व किया था इन लोगों को education देना चाहते थे अपने father की vision वो खुद complete करना चाहता है Henry उसे कहता है कि success हो नहीं पाएगा यहां के लोग बहुत या लग है इने education देकर कोई भी फाइदा नहीं क्या local लोगों के tribe के head से मिलने के लिए फिर उसे लेकर गया Henry John से कहता है कि जो भी कहेंगे यह तुम्हें सब कुछ करना पड़ेगा वह अब आज जाने पर उसे drink देते John drink नहीं करता पर यह उन लोगों का disrespect होगा तो इसी वज़े से John को drink करना पड़ता है यह drink एक बहुत ही beautiful लड़की लेकर आई थी इसका नाम है सलीमा जो हमारी और एक main character है John में उसे देखा और उसे बहुत अच्छी लगी थी उन्होंने बहुत सारा drink किया और इसके बास सलीमा अपने friends के साथ नाच रही थी सब लोग फिर request करते इस John भी उन्हें कुछ perform कर कर दिखा है वो एक boring सी poem सुनाता है जो लोगों को पसंद ने आए फिर उसे pick up करने के लिए जो आदमी आया था उसे के साथ उसने dance किया सब लोग इस पर बहुत असे है उस आदमी का नाम में balance आया अगली सुपा John ने जो भी किया इसे वो बहुत ही embarrassed था आज Henry अपने साथ सलीमा को लेकर आया था उसे कहता है कि यह तुमारी wife की तरह सारे काम करेगी John को कुछ भी समझ नहीं आता तो उसे समझाता है यहाँ की local language समझना बहुत important है और यही सिखने के लिए सलीमा तुमें help करेगी तुम उसके साथ intimate होगे और यही best way है language सीखने का क्योंकि बहुत सारी century से चलता आ रहा है John को यह सब बहुत ही गलत लगता है वो सलीमा को जानता नहीं वो यह सब नहीं कर सकता Henry ने कहा हम सलीमा को force नहीं करें उसने भी तुमें चुना है Henry अब John को force करने लग गया था तो John मान गया पर हो गहता है कि मैं उसके साथ intimate नहीं होंगा Henry को इस पर गुसा आगया और वहाँ से चला जाता है John ने जो भी कहा इस वज़े से सलीमा को भी उस पर गुसा आगया इनकी area के border में कुछ Chinese लोग घुस कर आये थे और इनकी उनके साथ fight हुई लोकल लोगों ने Chinese लोग को तो मार डाला पर अब order थे कि उन Chinese लोग के सर तोड़ कर ले आये जाए John ने काम बिलन साय को देता है पर बिलन साय ने monkey के head लाये थे John ने पहचान भी नहीं पाया तो सब लोग उस पर बहुत हस्ते है John यहाँ new है और उसे कोई भी seriously लेता नहीं उसे इसके बार में कुछ करना पड़ेगा वो जब घर पर आया तो John की शेफ ने एक लड़का लाया हुआ था उससे कहता है कि मेरा nephew है तुमारे साथ intimate हो सकता है जौन सलीमा के साथ intimate नहीं होता तो शेफ को लग रहा था कि यह है जौन को इस पर गुस्सा आ जाता है उसने कहा कि यह सब नहीं चलेगा उसने गुस्य में सलीमा को भी fire कर दिया सलीमा भी गुस्य में बाहर निकल गे शेफ जौन को समझाता है कि अगर सलीमा घर पर चली के तो लोग समझेंगे कि वो बहुत ही अगली है उसका मजा गुडाएंगे जौन भी फिर सलीमा के पीछे पीछे गया वो कहता है हमारी कंट्री में ऐसा होता नहीं मैं ऐसे किसी के साथ intimate नहीं हो सकता उसे sorry कहता है और फिर से लाइंग में सिगना ट्राय करना चाहता है सलीमा भी मान की नेकसिन में हम देखते हैं कि जौन कुछ काम के लिए हेंरी के घर पर आया हुआ था यही पर उसके वाइफ एजी से मिलता है एजी उसे पुछती है तुमारी sleeping dictionary कैसी है सलीमा के profession को sleeping dictionary कहा जाता है एजी को इसके बारे में पता था तो उसे कुछ भी जादा फरक नहीं पड़ता यहाँ की tradition है तु उसने उसे accept कर लिया था रात में जौन और सलीमा एक ही room में अलग-अलग bed पर सोए सलीमा जौन से बुछती है कि अगर तुम किसी और के साथ intimate नहीं होते तो जब तुम्हारी शादी होगी तो तुम्हें कोई भी experience नहीं होगा जौन मजाग में गहता है कि मैं ज़रा classes कर लूँगा जौन उसे बुछता है कि तुमने मुझे choose क्यों किया सलीमा गहती है पाकिस सब लोगों से तुम बहुत अलग हो अगली दिन फिर से लोकोल लोगों से मिलने के लिए जौन गया हुआ था वो अभी भी उसके कोई भी बात मान नी रहे वो कुछ बच्चों को बढ़ा रहा था पर बैलेंस आय को इसमें कोई भी point नजर नहीं आता जौन उसे गहता है कि मैंने सुना कि तुम अंडर वाटर बहुत टाइम तक रह सकते हो तुम उसके चैंपियन हो बैलेंस आय कहता है कि हाँ तो जौन उसके साथ अब competition करना चाता था सारे लोग इसके लिए बहुत ही excited हो गये यह दोनों पानी में गये थोड़े टाइम बात बैलेंस आय उपर आ गया और जौन अभी भी पानी के नीचे ही था वो लासली बाहर आया तो एक गेम जीट चुका था पर उसके पास oxygen cylinder है यहाँ के लोगों को oxygen cylinder के बारे में कुछ भी पता नहीं तो सब लोग उसे डर जाते है जौन ने बेलेंस आय को हराया तो उसके सारी बाते मानने लग जाते है आज रास सलीमा जौन को चिल्डरन के बूग से पढ़ा रही थी जो लोरी सलीमा का रही थी जौन के फादर जब वो छोटा था तो यही उसे सुनाय करते थे सलीमा कहती है कि मेरे फादर भी यही मुझे सुनाते थे वो जब 4 साल की थी तभी उनकी डेथ हो गई थी यही लाइंगवे सिखते सिखते है उसे हाथ, नेक, इन सारे बॉडी और्गन्स के बारे में सिखा रही थी एक दूसरे को टच करने लग गए और फिर इंटिमेट हो जाते है इसके बाद यह बार-बार इंटिमेट होने लग के एक रात इंटिमेट होने के बाद सलीमा यहाँ से जा रही थी जान कहता है मेरे बेट पर ही सो जाओ सलीमा उसे कहती है कि हमारी ट्रेडिशन है दो लोग पास रात तक एक साथ उठें तो उन दोनों की engagement हो जाती है तो मेरे साथ engagement नहीं जाते है अगली रात हेंडरी ने जॉन को अपनी घरबर बुलाया था हेंडरी के बेटी अपना education कंप्लीट करकर इंगलंड से वापस आई थी यह सब एक साथ dinner कर रहे थे हेंडरी के बेटी का नाम है सिसिल सिसिल इंगलंड में यही के local लोकों पर research कर रही थी वो बातों मातों में कहती है यहाँ पर बहुत ही अजीब से tradition हुआ करते थे कोई new officer आया तो language सिखने के लिए उसे एक लड़की दी जाती थी सिसिल को पता नहीं था कि आज भी यही tradition चल रही है सिसिल वंडर करती है कि उन दोनों में यह कोई भी feelings develop होगी हेंडरी को लगता है कि इस तरीके से कोई भी feelings develop होना गलत होगा क्योंकि यह सिर्फ एक tradition है जान कहता है कि उन दोनों में feelings develop हो सकती है जैसे उसे सलीमा के लिए हो रही थी हेंडरी को एबात बहुत ही गलत लगती है जॉन घर पर आया और सलीमा को गले लगा लेता है अगली दिन जॉन और सिसिल एक साथ थे सिसिल को सारे लोगों के बारे में और भी जानना था वो रिसर्च कर रही थी तो इस रिसर्च के लिए जॉन उसे सारी जगा दिखा रहा था वो सब लोगों की फोटो भी ले रही थी वो सलीमा के सामने आई वो उसकी फोटो ले सलीमा को अच्छा नहीं लगता वो जॉन से कह थी कि इसे मना करो पर जॉन कुछ भी बोल नहीं पाया अचानक से रिवर के पास फ्लोट होते हुए कुछ लोग आए एक डेंजरेस बिमारी की वज़े से उनकी डेथ हो गई थी यह अक्च्छल में हो कहा रहा है तो इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जॉन अपने साथ कुछ लोग को लेकर चला जाता है उसके साथ बोलंस आए और सलीमा भी थी जाने से पहले एज़ी उसके पास आई वो कहती है मेरी बेटी बहुत ही एजुकेटर है वो यह बहुत ही अच्छी लड़की है और तुम उसके साथ खुश रहोगे तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए जॉन को यह बहुत ही अजीब लगा वो कुछ रिस्पॉंस दे नहीं रहा था तो आजी कहती है जल दीज़े इसके लिए हा कहे दो वन्ना तुम्हारे हाद से हो चली जाएगी जॉन ने रात में सलीमा से बात की उसे बुशता है मुझसे पहले कि मेरे जैसे और भी ऑफिसर्स थे सलीमा कहती कि हाँ जॉन ने जिस तरीके से सिसिल के सामने उसे प्रोटेक्ट नहीं किया इस वज़े से सलीमा उस पर बहुत ही गुशा थी उससे कहती है तुम भी बाकियों की तरह ही हो जॉन उसे पुशता है क्या मेरे साथ कुछ अलग नहीं था क्या हमारी रिलेशनशिप कुछ भी अलग नहीं सलीमा कहती कि नहीं मैं सिर्फ तुमारे साथ इंटिमेट होती हूँ जॉन समझ गया कि उस पर वो गुशा है अगले दिन ये सब उस बिमारी को इन्वेस्टिकेशन करने के लिए जगा पर पहुचे यहाँ पर और और भी लोगों की बिमार पढ़कर डेथ हुई थी जॉन कुछ भी समझ नहीं पाता कि इस सब के पीछे का रिसन क्या है तब एक आदमी ने उस पर हमला कर दिया बिलंसाई ने उसे देख लिया था तो जॉन को बचा लेता है ये दोनों फिर उस आदमी का पीछा करते है उन्होंने देखा कि बहुत सारे लोग वहाँ पर सिल्वर की माइनिंग कर रहे थे जॉन समझ गया कि इस बिमारी की बीचे यहीं लोग होंगे वो जब वापस आये तो सलीमा भी बिमार पड़ चुकी थी जॉन ने इस बस होजा तो रियलाइस करता है कि सलीमा ने राइस खाया था जो लोग माइनिंग कर रहे थे उन्होंने आदिवासी लोगों को राइस दिया अगर सब लोग मर जाएंगे तो उनकी माइनिंग के बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यही राइस सलीमा ने भी खाया था पर इस लोग पोईजन है तो उसे कुछ भी नहीं होगा पर जो लोग हमेशा से इसे खाते आ रहे हैं उनकी डेथ हो जाती है अब यहाँ के जो लोकल लोग थें यह बहुत ही डेंजरस है अगर उन्हें इसके बारे में पता चलेगा तो सारे लोग को मार डालेंगे बोलन साय जॉन से बुशता है कि क्या मुझे इन्हें सब कुछ सच बता देना चाहिए जो उन लोगों ने किया वो बहुत ही गलत था इस वज़े से जॉन भी उन्हें मारने के ओर्डर दे देता है जॉन ने रियलाइस किया कि सलीमा बिमार थी तो उसके लिए बहुत ही वरीड था वो उसके बिना जी नहीं सकता उसे इसा बात कहे देता है उसने उसे marriage के लिए प्रोपोस किया सलीमा गयती है हमें कोई भी allowed नहीं करेगा यह बहुत ही heart होगा John गयता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है लोग हमें समझ लेंगे John ने सलीमा के बारे में जब हेंडी से बात कि तो हेंडी उस पर बहुत ही गुसा हो गया था गयता है ऐसा कुछ भी allowed नहीं यह हमारी government को disrespect होगी John सलीमा को जाने नहीं दे सकता इसा बात एजी ने सुने एजी ने उसे कहा इस सलीमा तुम्हारी पास थे अब तुम आगे बढ़ो हेंडी उसे एक offer देता है कहता है तुम अब फिर से England जाओगे वाबर शादी करोगे और फिर अगर तुम्हें लगा तो फिर से वाबस आ सकते हो पर अगर तुमने offer नहीं ली तो उन मायनर्स को मारने के लिए मैं हमेशा के लिए तुम्हें जेल में डाल दूँगा इसी के parallel में सलीमा को भी blackmail किया जाता है अगर उसने जॉन को जाने नहीं दिया तो बोलंसाय को लोग मार डालेंगे बोलंसाय के फादर सलीमा को रिक्वेस्ट करते है सलीमा मानती नहीं तो उसे केज में डाल दिया गया था जॉन भागते बागते उसके पास आया सलीमा उससे कहती है मैंने तुमसे कहा था यह सब पॉसिबल नहीं हेंडरी सलीमा और जॉन को लास चांस देता है अगर वो बाने नहीं तो इन दोनों को जेल में डाल दिया जाएगा सलीमा जॉन को जेल में नहीं देखना जाती तो कहती है कि अब मैं इसे कभी भी नहीं मिलोंगी सलीमा ने भी जॉन को जाने के लिए कहा इसके बाद हम देखते है कि डारेक्ली एक साल बीच चुका था जॉन की सिसिल के साथ शादी हो चुकी है इनकी वेडिंग नाइट पर सिसिल जॉन से बूचती है या तुम्हारी कोई स्लिपिंग ब्यूटी थी जॉन उसे सच कहता है पर सिसिल को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता जॉन ने उसे खुद प्रपोस किया था अब एक साल हो चुका था तो जॉन ने फिर जे डिसाइड किया क्यों उसी जगा पर जाएगा वहाँ और इन्हें वेलकम किया जाता है अब वहाँ के सारे बच्चों को जॉन पढ़ाने वाला था सब लोग जॉन को वेलकम करते हैं रात में इने मुवी दिखाय जाती है पर इन सब लोगों में जॉन सिप सलीमा को नहीं ढूम रहा था वो अपनी लाइफ में खुश है सिसिल भी चाहती थी जॉन उसके साथ खुश रहे जॉन उसे अशूर करता है कि उसके साथ खुश है अगली दिन जॉन अपने ओल्ड घर को देखने के लिए गया वहाँ पर एक और ओफिसर है उसकी और कोई स्लिपिंग डिशनरी इस ओफिसर और जॉन जब से यहाँ है तो एजी उनका observation कर रही थी उसे लगता है कि सिसिल और जॉन की बीच में उनकी relationship उतनी अच्छी नहीं यह सब वो जब बात कर रही थी तब ही जॉन ने यह सब सुन लिया वो अंदर आकर सिसिल को किस कर लेता है उसने एजी को जाने के लिए कहा एक दिन जॉन जब रिवर के बास था तो उसने सलीमा उसके बेटे को देखा सलीमा का बेटा वाइट है इसका मतलब है वो उसका ही बेटा है उसे बहुत ही शौग लगा और वो सलीमा से मिलना चाहता था अपने शेफ से बात करता है कि हमारी मीटिंग अरेंज करवाओ दिमा कहती है अगर लोगों ने हमें एक साथ देख लिया तो हमें मार डालेंगे जॉन कहता कि प्लीज मुझे थोड़े टाइम मिलने दो वो अपने बेटे से मिला उसके फादर उसे जो लोरी सुनाते थे यही लोरी अपने बेटे को उसने सुनाई अगली दिन अपने वापस चला जाएगा इसी वजह से उसके साथ यमें 30 साल रही यही जीश में मेरी बेटी के साथ नहीं होने दोंगी उसे सलीमा के साथ कुछ भी रिलेशनशिप नहीं रखने के लिए वान करती है जौन इस बात को सिर्यसली लेता नहीं वह अब सलीमा और अपने बेटे के स हेंडरी कहता है अब हमें बोलन साय को मारना पड़ेगा सलीमा तुम्हारी पास थी तुम्हें उसे जाने देना चाहिए था जौन कहता है कि अगर तुम्हारी ऐसे ही और कोई डॉटर होती तो क्या तुम उसे जाने देते हैं हेंडरी ने कहा यही सही होता यह बोलते हुए वो के फोस में जॉन को बुलंजाए को टेट कि सजा दिनी पड़ी अगली दिन बुलंजाए को हैंक करने वाले थे पर बोलंजाए नहीं एक बाद जौनकी जान बचाई थी रात में जाकर उसे छुड़ा जाओ यहां से दूर भाग जाओ रात में स्लीमा भी उसे मिलने के लिए जॉन कहता है अगर हमें एक साथ रहना है तो यहां से हमें भाग जाना पड़ेगा इन्होंने भागने के लिए एक डेट डिसाइड की हिन्री जॉन पर इस बात से बहुत गुसा था जॉन को सबक सिखाने के लिए एजी सलीमा को नेवील के पास जाने के लिए कहती है एज उस थी और जॉन बहुत जादा कंफ्यूस्ट हो गया कि अब उसे क्या करना चाहिए रात में जब सलीमा और नेवील अकेले थे तो नेवील सलीमा को जबरदस्ती करने लग गया सलीमा ने नेवील को बहुत मारा फाइनली वहां के शेव की मदद से वो नेवील को मार डालती है अगर वो ऐसा नहीं करती तो नेवील उसे बहुत मारता और कभी भी जाने नहीं देता इसी के पैललल में जॉन अब एक लेटर लिख रहा था सीसिल की वज़े से वो उसके साथ नहीं चाह सकता पर इस सब बात सीसिल को पता चल गई यह लेटर वो पढ़ती है उससे वो बा प्राइवरिटी नहीं देते सलीमा हमेशा के लिए तुमारी फर्स लव है तो मैं उसके पास ही जाना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी के साथ नहीं रहना चाहती है जो पूरी तरीके से मुझसे प्यार नहीं करता सीजिल हो फूल थी कि उसे भी और कोई मिल जाएका वो जॉन क जाने देती है घर पर जो भी सब चल रहा था इस वज़े से लेट हो गया सलीमा को लगा कि आज रात भी जॉन नहीं आया वह बहुत हार ब्रोकन हो कही जॉन उनकी जगह पर लेट भोशता है पर सलीमा को ढूंडनी पाता जॉन का शेह फ्रेंड जॉन के लिए सलीमा पर और कभी उसके लिए बुरा नहीं चाहता सलीमा भी उसे गले लगा लेती है उसे हमेशा से पता था कि हेंडरी उसके फादर है हेंडरी जब घर पर आय तो एजी उस पर बहुत ही गुस्सा थी कहती है कि तुम कुछ भी करने नहीं वाले हेंडरी कहता है मैं मेरी बेटियों क जौन को मार डालो जौन ने हर जगावर सलीमा को ढूंडा पर फाइनली उसे ढूंडी लेता है यह दोनों एक दूसरे को मिलकर बहुत ही खुश थे तभी नेविल उनके पास आ गया उसके पास गंद थी उसने जौन को हटकडिया पहना दी वह सलीमा के साथ जबरदस्ति करने लग गया तभी अचानक से कुछ आदिवासी लोग वहावर भोश गये यह वही लोग हैं जिनको मरने से जौन ने बचाया था उन्होंने नेविल को मार कर इन दोनों को बचा लिया सलीमा जौन से कहती है अगर तुम मेरे साथ रहे तो तुम कभी भी वापस नहीं जापाओ तुम्हें यही इन जंगलों में रहना पड़ेगा जौन कहता है मैं मेरी फैमिली के साथ हूँ मुझे किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं यह तीनों एक साथ बहुत ही खुश थे इसी मुमेंट पर यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्सप्लेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजएगा वे बहुत सारी मुवी लेकर आधा रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल नुटिवेशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आ अब अबने आपका खैल रखिया